इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप EDUCATION में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ महिला पर्यवेक्षक के लिए REASONING के कुछ प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित चित्र का अध्ययन करते हुए प्रश्न का उत्तर दीजिए। यहाँ आयत चित्रकार को दर्शाता है, वृत्त खिलाड़ी को और त्रिभुज चिकित्सक को दर्शाता है। त्रिभुज का मतलब है चिकित्सक अर्थात डॉक्टर, वृत्त का अर्थ है खिलाड़ी और अगला है आयत, आयत का अर्थ है चित्रकार। अब आपको उत्तर बताना है कितने डॉक्टर हैं जो न तो खिलाड़ी हैं और न ही चित्रकार हैं। आपको ऐसा उत्तर बताना है जो कि डॉक्टर होने चाहिए अर्थात वह त्रिभुज के अंदर आने चाहिए, लेकिन वे खिलाड़ी ना हों अर्थात वे वृत्त के अंदर ना आए और वे चित्रकार ना हों तो वे आयत के अंदर ना आए। तो इनमें आंसर होगा ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन ऐसा है जो त्रिभुज के अंदर है लेकिन आयत और वृत्त के अंदर नहीं है, अर्थात वह खिलाड़ी और चित्रकार नहीं है लेकिन डॉक्टर है। अगला प्रश्न है, कौन सी संख्या अशिक्षित ग्रामीण भारतीय महिला को दर्शाती है? यहाँ पर आयत का अर्थ है महिला, नीचे वाले आयत का अर्थ है शिक्षित, वृत्त का अर्थ है भारतीय और त्रिभुज का अर्थ है शहरी। तो आपको बताना है अशिक्षित होना चाहिए अर्थात यह बॉक्स के अंदर ना आए। बॉक्स का अंदर शिक्षित को दर्शाता है तो अशिक्षित है अर्थात इससे बाहर आना चाहिए। ग्रामीण होना चाहिए अर्थात वह शहरी क्षेत्र में ना आए तो यह शहरी से बाहर होना चाहिए। अगला है भारतीय होना चाहिए अर्थात यह वृत्त के अंदर आए और महिला होना चाहिए तो वह इस आयत के अंदर आए। तो ऐसा केवल दस है जो कि अशिक्षित है अर्थात आयत के अंदर नहीं है, ग्रामीण है अर्थात वह त्रिभुज के अंदर नहीं है और भारतीय महिला है अर्थात वह वृत्त और नीचे वाले आयत दोनों के अंदर है। तो इसका आंसर होगा दस। अगला प्रश्न है, एम बी की बेटी है। आपको इसमें कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेगी, जैसे अगर कोई महिला आती है तो उसे सर्कल से रिप्रेजेंट करना है, अगर कोई पुरुष है तो उसे बॉक्स से रिप्रेजेंट करना है, अगर पुत्र या पुत्री है तो उसे नीचे एरो की ओर प्रदर्शित करना है, अगर पति या पत्नी है तो उसे इस प्रकार प्रदर्शित करना है और अगर भाई बहन है तो उसे एक लकीर के रूप में प्रदर्शित करना है। तो चलिए देखते हैं इसे आपको किस प्रकार बनाना है। सबसे पहला दिया है एम बी की बेटी है, तो यहाँ पर एम जो है वह बी की बेटी है। यहाँ पर बेटी इसलिए इसे गोला किए और उसका रिलेशन नीचे की ओर होगा। अगला है पी जे का भाई है, तो यहाँ पर पी लेंगे और यहाँ पर जे लेंगे और दोनों भाई हैं तो इसे बॉक्स में रख देंगे।
अगला बोला है बी पी की पत्नी है, ये बी पी की पत्नी है तो इसे इस प्रकार एरो करके बॉक्स करना है, यहाँ पर आएगा पी। आपको बताना है कि एम से जे का क्या संबंध है, तो इसके जस्ट बगल में जो जे है वो पी का भाई है, तो वह इस तरह लकीर के रूप में रहेगा। तो यहाँ पर संबंध बोला है कि जो एम है उसका जे से क्या संबंध है, एम जे की भतीजी है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए जे का एम से क्या संबंध है, तो जे एम का चाचा होगा। यहाँ पर देखिए बी की पुत्री है एम और बी का पति है पी और पी का भाई है जे, तो जे का एम से संबंध होगा चाचा और एम का जे से संबंध होगा भतीजी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित अनुक्रम में अगली संख्या क्या होगी। यहाँ पर आपको सबसे पहले कुछ चीज़ों को ध्यान रखना है, इसमें कुछ नियम होते हैं। सबसे पहला, जो भी आपके चिन्ह यूज होते हैं जैसे प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई या डिवाइड, ये आपका पहला पॉइंट है कि ये यूज हो सकते हैं। या फिर दूसरा होता है कि यह वर्ग के रूप में हो या फिर इसका अंतर क्यूब के रूप में हो। तीसरा होता है इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है, किसी संख्या को हम सबसे पहले भाग करते हैं या फिर उसे किसी संख्या से जोड़ देंगे या फिर घटा देंगे, गुणा करते हैं या फिर किसी संख्या से जोड़ देते हैं या फिर किसी संख्या से घटा देते हैं। तो इनमें कोई भी दो ऑपरेशन यूज़ होते हैं, तो इसे याद रखना है। तीसरा होता है, चौथा होता है अगर वर्ग हो उसमें कोई संख्या जोड़ देते हैं या फिर कोई संख्या घटा देते हैं। ये भी अगले टाइप का क्वेश्चन है। इसके बाद इसमें एक और चीज़ होती है कि इसमें दो सीरीज जुड़ी होती है। अगर आपको कोई भी लंबी सीरीज नज़र आए इन सभी ऑपरेशन के बाद भी अगर आपको आंसर ना मिले तो आपको ध्यान रखना है कि कोई भी दो सीरीज जुड़ी हुई है, ये सीरीज पहले और तीसरे से रहेगा, फिर तीसरे और पांचवें से, इस तरह ये आगे बढ़ती है। तो इस इन सभी नियमों को आपको याद रखना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहले आपको इसका अंतर निकालना है। अंतर को देखना है कि वह किस प्रकार प्रभावित हो रहा है। अगर अंतर आधे के आसपास है, पहली संख्या दूसरी संख्या में अगर रिलेशन आता है वह आधे के आसपास है तो उसे आपको समझना है कि भाग हो रहा है। अगर वह डबल के आसपास है तो वह समझना है कि गुणा हो रहा है और इसमें कोई संख्या जोड़ी गई है या घटाई गई है। आधे से कम है तो कोई संख्या जोड़ी गई है या फिर कोई संख्या घटाई गई है। आपको देखना है सीरीज आगे बढ़ रही है या फिर सीरीज कम हो रही है। कम हो रही होगी तो उसे भाग के रूप में देखना है, अगर बढ़ रही होगी तो उसे गुणा के रूप में या फिर स्क्वायर या क्यूब के अंतर के रूप में देखना है। तो इस प्रश्न को देखते हैं।
इस प्रश्न में दिया गया है तीन, सात, तेरह, उन्नीस, उनतीस और आगे क्या आएगा आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम पहले और दूसरे का अंतर देखेंगे तो चार आएगा, दूसरे और तीसरे का अंतर देखेंगे तो छः आएगा, दूसरे, तीसरे और चौथे का अंतर भी छः आएगा और उसके बाद अगला आएगा दस। तो इसमें कोई रिलेशन नहीं बनेगा। इस प्रश्न में आपको इस प्रकार देखना है, पहले और तीसरे का रिलेशन आएगा आपका प्लस टेन, उसके बाद अगला जो रिलेशन आएगा वो आएगा आपका प्लस सिक्सटीन। जबकि नीचे वाले सीरीज में आपको देखना है तो नीचे वाले सीरीज में आएगा आपका प्लस ट्वेल्व। उसके बाद आपको यहाँ पे देखना है इन टेन और टू का डिफरेंस है टू का, टेन और ट्वेल्व का डिफरेंस है टू, ट्वेल्व और सिक्सटीन का डिफरेंस है फोर। फिर जो अगला आएगा उसमें टू का डिफरेंस रहेगा, टू फोर टू फोर इस प्रकार बढ़ेगा। तो सिक्सटीन और प्लस टू होता है एटीन, तो अगला जो नंबर आएगा नीचे साइड वो एटीन रहेगा। तो नाइनटीन और एटीन को अगर आप प्लस कर दोगे तो आपको मिलेगा थर्टी सेवन। तो यहाँ का आंसर होगा आपका थर्टी सेवन। आपको याद रखना है, इसमें कोई भी लॉजिक लग सकता है, लेकिन आपको आंसर लगाते समय देखना है कि उसका रिलेशन सही होना चाहिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित अनुक्रम में अगली संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें आपको अगली संख्या बताना है। तो इस प्रश्न में आपको एक लॉजिक देखना है। यहाँ पर संख्या दे, अंकों की संख्या देखनी है। यहाँ पर कुल आठ संख्या है, यहाँ पर सात संख्या है, यहाँ पर छः संख्या है। तो जो अगली आएगी वह पाँच संख्या आएगी। अब इसमें देखना है जो पहली संख्या और दूसरी संख्या में क्या अंतर है। तो यहाँ पर देखोगे यहाँ का फोर यहाँ नहीं दिया गया है। अगला में देखोगे तो इसका लास्ट का जो टू है वह नहीं दिया गया है। अब अगला में फिर से आगे का नहीं दिया रहेगा, तो इस प्रकार six seven eight two nine इसका आंसर होगा। यहाँ पर पहला अंक को हटा दिया गया था, बाकी सबको लिख दिया गया। इसमें पीछे के अंक को हटाकर लिख दिया गया, तो अगला होगा आगे के अंक को हटाकर आपको लिख देना है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित अनुक्रम में अगली संख्या क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको इसका अंतर निकालना है। तो जब अंतर निकालोगे तो इसका अंतर आएगा नाइन का। फिर दूसरी स्थिति में जब अंतर निकालोगे तो इसका अंतर आएगा इक्कीस का। तीसरी स्थिति में जब अंतर निकालोगे तो इसका अंतर आएगा उनचालीस का। अब इसी में आपको रिलेशन देखना है कि इसका डिफरेंस में क्या रिलेशन है। तो जो नाइन है उसे आप लिख सकते हो three cross three, twenty one को लिख सकते हो थ्री क्रॉस सेवन, उसके बाद अगला है थ्री क्रॉस थर्टीन। यहाँ पर देखिए ये थ्री में प्लस फोर हो रहा है, उसके बाद अगला में प्लस सिक्स हो रहा है, जो अगला आएगा उसमें प्लस एट होगा और वह थ्री से मल्टीप्लाई होगा। तो थर्टीन में एट को प्लस कर देंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी वन और इसे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आएगा तिरसठ। तो जो अगला डिफरेंस होगा वह होगा तिरसठ का, और अगर इसमें आप तिरसठ को जोड़ दोगे तो आपको मिलेगा एक सौ पैंतीस।
तो ये आपका आंसर होगा 135 अगली संख्या। अगला देखते हैं, अगला ए बी सी डी के रूप में है। तो इसमें सबसे पहले आपको इसका नंबर लिख लेना है। बी का मतलब होता है टू, सी का मतलब होता है थ्री और डी का मतलब होता है फोर। इस प्रकार आपको लिखकर इसका रिलेशन देखना है कि पहले का सेकंड से क्या रिलेशन है, सेकंड का थर्ड से क्या रिलेशन है, थर्ड का फोर्थ से, फोर्थ का फिफ्थ से, उसके बाद अगला। इस प्रकार आपको पहले नंबर, दूसरा अल्फ़ाबेट, तीसरा अल्फ़ाबेट में इस प्रकार रिलेशन देखना है। तो इस क्वेश्चन में आपका बी सी डी दिया है, फिर सामने वाले को गायब करके पीछे वाला लिखा है, फिर इस प्रकार यह आगे बढ़ रहा है। तो अगला जो आंसर आएगा वह आएगा एम एन ओ। निम्नलिखित अनुक्रम में अगले पद को आपको बताना है कि अगला पद क्या होगा। यहाँ पर सबसे पहले नंबर को देखना है, तो सात में अगर दो जोड़ोगे तो नौ आएगा और नौ में दो जोड़ने पर ग्यारह, ग्यारह में दो जोड़ने पर तेरह और पंद्रह। तो इस प्रकार आपको दो जोड़ना है। तो पहली जो संख्या आने वाली है वह सत्रह आएगी। अब आपको इसको देखना है बी और डी में, बी का मतलब होता है दो, डी का मतलब होता है चार, एफ का मतलब होता है सिक्स, एच का मतलब होता है एट, जे का मतलब होता है टेन और अगला जो आने वाला है वह बारह आएगा। यहाँ पर दो का अंतर है तो अगला बारह, बारह का मतलब होता है एल, तो इसका आंसर होगा सेवेंटीन एल। तो इसका ऑप्शन बी सही है। तो ये हुआ REASONING के कुछ क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही ऐसे और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।